Hello friends, welcome to Swastik Classes. आज है 24 फरवरी और आज हम लोग 24 फरवरी से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग मोटिवेशनल लाइन देखेंगे। मोटिवेशनल लाइन ये है कि शायद हाथों की लकीरें मंजिल तक ना पहुंच पाएँ। जी हाँ, शायद हाथों की लकीरें मंजिल तक ना पहुंच पाएँ, मगर आपकी मेहनत ज़रूर आपका साथ निभाएगी। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हम लोग देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश के सर्जियो रामोस ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। ऑप्शन नंबर ए है ब्राज़ील, बी है ऑस्ट्रेलिया, सी है अर्जेंटीना एंड डी है स्पेन। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी स्पेन। और यहाँ पर इमेज दिया गया है सर्जियो रामोस का। कहने का मतलब ये है कि स्पेन के सबसे कैप्ट खिलाड़ी सर्जियो रामोस ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि रामोस, जो स्पेन के विश्व कप और यूरो विजेता टीमों का हिस्सा थे, ने ला लीगा में रियल मैड्रिड का प्रतिनिधित्व किया और अब लीग वन में पीएसजी के लिए खेलते हैं। बात करते हैं अपने देश के लिए कितने बार खेल चुके हैं, तो फ्रेंड्स, उन्होंने अपने देश के लिए 180 बार खेला है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र ने किस देश को यूक्रेन छोड़ने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। ऑप्शन नंबर ए है फ्रांस, बी है पोलैंड, सी है रूस एंड डी है चीन। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी रूस। कहने का मतलब ये है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 23 फरवरी 2023 को एक गैर बाध्यकारी प्रस्ताव को मंजूरी दी है जो रूस से यूक्रेन के साथ शत्रुता समाप्त करने और अपनी सेना वापस लेने का आह्वान करता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संयुक्त राष्ट्र ने आक्रमण की पहली वर्षगांठ की पूर्व संध्या पर एक कड़ा संदेश भेजा है। और इसके अलावा इम्पॉर्टेंट ये भी है कि प्रस्ताव के खिलाफ मतदान करने वाले देशों में बेलारूस, निकारागुआ, रूस, सीरिया, उत्तर कोरिया, एरिट्रिया और माली शामिल है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस बैंक ने ओमनी चैनल बैंकिंग की तैनाती के लिए टैगिट के साथ साझेदारी की है। ऑप्शन नंबर ए है एक्सिस बैंक, बी है सारस्वत बैंक, सी है bank of India and D है इंडियन बैंक। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Saraswat bank. और यहाँ पर आप लोग सारस्वत बैंक का एटीएम कार्ड देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि सारस्वत बैंक ने अपने खुदरा और कारपोरेट ग्राहकों के लिए ओमनी चैनल डिजिटल बैंकिंग समाधान लागू करने के लिए सिंगापुर स्थित डिजिटल बैंकिंग समाधान प्रदाता टैगिट के साथ साझेदारी की है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस साझेदारी के तहत बैंक ग्राहकों के अनुभव को बेहतर बनाने के लिए टैगिट के मोबिक्स डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म का उपयोग करेगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि भारत और किस देश के बीच सातवीं वार्षिक रक्षा वार्ता आयोजित की गई है? ऑप्शन नंबर ए है पाकिस्तान, बी है श्रीलंका, सी है बांग्लादेश एंड डी है रूस। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका। कहने का मतलब ये है कि भारत और श्रीलंका के बीच सातवीं वार्षिक रक्षा वार्ता 23 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट ये भी है कि बैठक की अध्यक्षता रक्षा सचिव गिरधर अरमाने और उनके श्रीलंकाई समकक्ष जनरल कमल गुणरत्ने ने की है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि 24 फरवरी को अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का उद्घाटन कौन करेंगे? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र मोदी, बी है निर्मला सीतारमण, सी है अनुराग ठाकुर एंड डी है अमित शाह। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C Anurag Thakur. कहने का मतलब ये है कि युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर 24 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का उद्घाटन करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि चैंपियनशिप का आयोजन कोरिया भारत राजनयिक संबंधों के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में किया जा रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए हैं? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र मोदी, बी है द्रौपदी मुर्मू, सी है राजनाथ सिंह एंड डी है योगी आदित्यनाथ। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Draupadi Murmu, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि 23 फरवरी 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में वर्ष 2019, 2020 और 2021 के लिए संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप और पुरस्कार प्रदान किए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रदर्शन कला के क्षेत्र में आठ व्यक्तियों को संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप दी गई, जबकि संगीत, नृत्य, पारंपरिक और लोक क्षेत्र के 128 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किसने पुरुषों की व्यक्तिगत 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शन नंबर ए है अभिनव बिंद्रा, बी है ऐश्वर्य, सी है रमन त्रिपाठी एंड डी है हरमन जोशी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Aishwarya Pratap Singh, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि 23 फरवरी 2023 को ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने मिस्र के काहिरा में आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की व्यक्तिगत 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के अलेक्जेंडर समिरल को 16-6 से हराया है। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में पूर्वी तजाकिस्तान में कितने तीव्रता का भूकंप आया है? क्वेश्चन फिर से रिपीट करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि हाल ही में पूर्वी तजाकिस्तान में कितने तीव्रता का भूकंप आया है? ऑप्शन नंबर ए है छः दशमलव दो, बी है छः दशमलव चार, सी है छः दशमलव आठ एंड डी है सात दशमलव चार। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी छः दशमलव आठ। कहने का मतलब ये है कि तेईस फरवरी 2023 को स्थानीय समयानुसार सुबह पाँच बज के सैंतीस बजे पूर्व तजाकिस्तान में लगभग छः दशमलव आठ तीव्रता का भूकंप आया है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसका असर चीन और अन्य पड़ोसी देशों में भी महसूस किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि 25 फरवरी को बरिसु कन्नड़ दिम दिमावा उत्सव का उद्घाटन कौन करेगा? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र मोदी, बी है अमित शाह, सी है नरेंद्र सिंह तोमर एंड डी है अनुराग सिंह ठाकुर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A Narendra Modi, जिनका इमेज यहाँ पर दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि नरेंद्र मोदी 25 फरवरी 2023 को नई दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में बरिसु कन्नड़ दिम दिमावा सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन करेंगे। अब देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है इक्कीस फरवरी, बी है बाईस फरवरी, सी है तेईस फरवरी एंड डी है चौबीस फरवरी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चौबीस फरवरी। कहने का मतलब ये है कि यह हर साल चौबीस फरवरी को देश के लिए केंद्रीय उत्पाद और सीमा शुल्क बोर्ड की सेवा का सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क नमक अधिनियम कानूनों के बनने के उपलक्ष्य में मनाया गया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.